Hello and once again welcome to the remedial chemistry. तो आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग लेकर आए हैं एक और नया लेक्चर। लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने alkenes के बारे में डिस्कस किया था, तो आज हम लोग पढ़ेंगे cycloalkenes, dienes and alkynes. तो आज ये हमारा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आज का पहला टॉपिक होने वाला है हमारा cycloalkenes के बारे में। cycloalkenes, तो सबसे पहले हम ट्राई करते हैं इसका जनरल फॉर्मूला बनाने का। एल्केन्स, एल्कीन्स, एल्काइंस के जनरल फॉर्मूले तो आपने याद किए हैं, आप बना भी सकते हैं, ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखते हैं कोई एग्जांपल बना के। साइक्लोएल्कीन, तो मान लीजिए मैंने यहाँ पे लिया है साइक्लोब्यूटीन, क्या नाम होगा इसका? साइक्लोब्यूटीन। तो यहाँ पे काउंट करें आप, चार कार्बन है, एक डबल बॉन्ड लगा है, यहाँ कितने एच लगेंगे फिर? एक, यहाँ भी एक, यहाँ दो और यहाँ भी दो। तो क्या फॉर्मूला बना बना है यहाँ पर? चार कार्बन है तो दो दो चार दो छह हाइड्रोजन है। तो फोर का डबल करो, फोर का डबल करते हो तो कितना आता है? एट, उसमें से दो माइनस करने हैं तब आ रहा है सिक्स। तो क्या फॉर्मूला बना कि सर सी एन होगा और उसका हम डबल करेंगे और उसमें से माइनस कर देंगे टू। तो साइक्लोब्यूटीन का फॉर्मूला किससे मैच होता हुआ नजर आ रहा है तुम्हें? नॉर्मल एल्कीन से, एल्काइन से। एल्काइन का फॉर्मूला यही होता है नॉर्मली। तो इस तरीके से आप फॉर्मूला चेक कर सकते हैं, इवन अल्कोहल्स वगैरह के लिए भी कर सकते हैं। तो ये साइक्लोब्यूटीन है, इसकी बात करें तो ये साइक्लोप्रोपीन है, ये साइक्लोपेंटीन है और छह आ जाएगा तो साइक्लोहेक्सीन है, राइट। अब इसकी प्रिपरेशन की बात करते हैं। देखिए अब बहुत सारी रिएक्शन जो है हमारे पास डाइन्स और उसमें जो चलेंगी वही पुरानी वाली रिएक्शंस होंगी, बस यहाँ पर एग्जाम्पल बदलेंगे। तो मेथड ऑफ प्रिपरेशन में बात करते हैं तो पहली वही डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कोहल, वहां पर भी मैंने एग्जाम्पल कराया है, ऐसा नहीं वहां नहीं कराया है, वहां पर भी मैंने बनवा दिए तुमसे cyclohexene. Dehydration of alcohol previous lecture में, ठीक है, डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कोहल। तो इस बार हम साइक्लोहेक्सेनॉल लेते हैं। क्या नाम है इसका? साइक्लोहेक्सेनॉल। साइक्लोहेक्सेन हो गया, ऑल हो गया। तो बस वहां पर भी मैंने कहा था H two S O four रख लो या कोई भी एसिड रख लो, तो इसके साथ रिएक्शन कराओगे तो ये अल्फा होता है, ये बीटा है। अल्फा से O H जाएगा, बीटा से H जाएगा, तो बीच में क्या बन जाएगा? एक डबल बॉन्ड। तो ये बन गया तुम्हारा साइक्लोहेक्सीन। ऐसे ही दूसरी मेथड आप इसमें यूज कर सकते हैं, डाइल्स एल्डर रिएक्शन। ये प्रीवियस लेक्चर में भी हुई थी, एग्जाम्पल अलग था बस। तो डाइल्स एल्डर रिएक्शन, ठीक है, डील्स एल्डर भी बोलते हैं कुछ लोग इसे। तो यहाँ पर एक एल्कीन हमारे पास ये है और एक एल्कीन ये रही।
इन दोनों को ऐड कर दो तो ये डबल बॉन्ड यहाँ आएगा, ये डबल बॉन्ड इनके बीच में बनने वाला है, ये डबल बॉन्ड यहाँ बॉन्ड बना देगा। तो क्या बना, ये जुड़ गए दोनों यहाँ से, यहाँ बीच में एक डबल बॉन्ड आ गया, ठीक है। तो ये बन गया आपका साइक्लोहेक्सीन। ये बना लोगे ना ऐसे, ठीक है। कार्बन कार्बन है, एक दो तीन चार, चार कार्बन है, चार कार्बन मतलब ब्यूट, क्लोज नहीं है, हाँ, कभी साइक्लो लगा लो, चार कार्बन, तो वन टू थ्री, तो one comma three butadiene. Buta penta कब बोलते हैं, जब एक से ज्यादा डबल बॉन्ड होते हैं। और ये नॉर्मल आपका C S two double bond C S two ethene है, ठीक है। तो इसका एडिशन करा के आप इस तरीके से इसको बना सकते हैं। ये दो प्रिपरेशन आपने ध्यान रखनी है। बात करते हैं केमिकल प्रॉपर्टीज की। तो बात करते हैं केमिकल प्रॉपर्टीज। तो चैप्टर वैसे तो दिखने में बहुत बड़ा है सिलेबस में, लेकिन आपने अगर alkyenes पढ़ लिया है तो आपका साइक्लोएल्कीन और dienes खुद खत्म हो जाते हैं। तो केमिकल प्रॉपर्टीज की बात करते हैं। तो केमिकल प्रॉपर्टीज में सबसे पहली हेडिंग हमारे पास है addition of H B R, addition of hydrogen acid यानी कि एच बी आर और एच सी एल। तो हमारे पास कोई एल्कीन है, इस पे हमें एच बी आर का एडिशन करना है। प्रीवियस लेक्चर से आप लोगों को याद होगा एच बी आर का एडिशन, एच सी एल का एडिशन ये मार्कोनिकॉफ के अकॉर्डिंग होता था और इन रिएक्शंस को हम इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शंस बोलते हैं। तो डबल बॉन्ड आप तोड़ देंगे, दोनों साइडें बराबर है, कहीं भी लगा लो एच, कहीं भी लगाओ बी आर। तो यहाँ आपने एच लगा दिया और यहाँ क्या लगा दिया, बी आर। तो ये हुआ इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन। उसके बाद है हाइड्रोक्सिलेशन। हाइड्रोक्सिलेशन ये भी लास्ट लेक्चर में रिएक्शन पढ़ी है हमने, हाइड्रोक्सिलेशन। तो हमारे पास कोई एल्कीन है, इसकी रिएक्शन K M N O four से कराते हो। हाइड्रोक्सिलेशन में क्या होता था, डबल बॉन्ड टूटता था, दोनों साइड OH आते थे। K M N O four ले लो या फिर क्या ले लो, ऑस्मियम टेट्राऑक्साइड, यही दोनों एग्जाम्पल कराए थे मैंने वहां पर। तो यहाँ पे OH आ जाएगा, यहाँ भी OH आ गया, ऊपर क्या होंगे आपके, H होंगे, नहीं भी दिखाओगे कोई दिक्कत नहीं। तो इससे डाइऑल बन गया, दोनों साइडें सेम है, ऑपोजिट होंगे तो ट्रांस बनेगा। तो हाइड्रोक्सिलेशन से हमारे सिस कंपाउंड बन जाते हैं। उसके बाद हाइड्रोजिनेशन लिख लो एक, हाइड्रोजिनेशन भी हमने पढ़ ली है। अगर बिना वाला लेक्चर पढ़े आ रहे हैं आप लोग तो आपको लगेगा कि यार सर तो सब बोल रहे हैं, सब पढ़ लिया है, तो आप पहले वो पढ़े, ऑब्वियसली उसको पढ़ के ही आ रहे होंगे आप लेक्चर टू पे। तो हाइड्रोजिनेशन, हाइड्रोजिनेशन में क्या होता है, वहां पे भी डबल बॉन्ड होता है एच टू एन आई की प्रेजेंस में, या N I P D P T या पी डी के साथ कार्बन, जो भी आप लें, तो ये डबल बॉन्ड तोड़ देते हैं तो ये सिंगल बॉन्ड आ जाते हैं, हेक्सेन बन जाता है। फिर इसके बाद हाँ बस यही रिएक्शंस हैं इसमें। अब आते हैं dienes पे।
तो बात करते हैं डाइन्स की। डाइन्स का मतलब जब दो डबल बॉन्ड होंगे, ठीक है, तो उनको डाइन्स कहा जाता है। इसका क्लासिफिकेशन ध्यान रखो, यहाँ से पहचानने के लिए आ सकता है सवाल। एक डाइन होती है आइसोलेटेड, एक होती है कम्यूलेटेड और एक होती है कॉन्जुगेटेड। सबसे इंपॉर्टेंट नीचे वाली होती है ना। कॉन्जुगेशन सीख कर आए हो तुम लोग, डबल सिंगल डबल सिंगल अगर किसी एल्कीन में हो रहा है, जैसे ये है, तो double bond single bond double bond, तो इसे बोलते हैं कॉन्जुगेशन। साइक्लिक स्ट्रक्चर में भी देख सकते हैं हम ये। तो ये भी डाइन है, ये डाइन भी कैसी है, कॉन्जुगेटेड है, ठीक है। कम्यूलेटेड में क्या होता है, एक के बाद एक डबल बॉन्ड आ जाए, जैसे ये, ऐसे सिस्टम को एलीन सिस्टम भी कहा जाता है, ठीक है, एलीन सिस्टम भी कहा जाता है। तो एलीन किसका एग्जाम्पल होता है, कम्यूलेटेड डाइन, डबल बॉन्ड के जस्ट बाद डबल बॉन्ड। आइसोलेटेड डाइन में क्या होता है, काफी ऊपर लिख दिया मैंने आइसोलेटेड। आइसोलेटेड में क्या होगा, एक डबल बॉन्ड का दूसरे डबल बॉन्ड से कोई लेना देना नहीं है। यहाँ बना देता हूँ मैं इसको, जैसे एक डबल बॉन्ड यहाँ लगा एक यहाँ, तो डबल के बाद सिंगल फिर सिंगल आ गया है ना, दूर है काफी, तो कोई कॉन्जुगेशन नहीं है। तो ऐसी डाइन्स को क्या कहते हैं हम, उनको बोलते हैं हम आइसोलेटेड डाइन्स। पहचान लोगे, आइसोलेटेड मतलब एक डबल बॉन्ड दूसरे डबल बॉन्ड के साथ कॉन्जुगेशन में नहीं है, ठीक है। कॉन्जुगेटेड क्या है, double single double single. Cumulated क्या है, सॉरी, एक डबल बॉन्ड फिर दूसरा डबल बॉन्ड, ठीक है। इस तरीके से एल्कीन होती है। बात करते हैं मेथड ऑफ प्रिपरेशन की। ओके, तो बात करते हैं मेथड ऑफ प्रिपरेशन की। मेथड ऑफ प्रिपरेशन, तो तुम्हें रिएजेंट्स की नॉलेज जैसे ही थोड़ी बहुत हो जाती है तो तुम रिएक्शंस पे अप्लाई कर लोगे, जिस पे भी आपसे अप्लाई किया जा करवाया जा रहा हो। तो मेथड ऑफ प्रिपरेशन में क्या है, देखो पहला एग्जांपल ले लेते हैं, C H two O H, फिर सी एच टू, फिर सी एच टू और ये C H O H, it should be C H two O H, ठीक है। तो होना क्या है, O H है, डिहाइड्रेशन करो। डिहाइड्रेशन किससे कर रहे हो, H two S O four से कर रहे हो। तो यहाँ से O H जाएगा, यहाँ से H, यहाँ से O H, यहाँ से H, तो क्या होगा, यहाँ डबल बॉन्ड आएगा, यहाँ डबल बॉन्ड। समझ में आई बात? ये अल्फा हो गया, ये बीटा हो गया, ऐसे ये अल्फा और ये बीटा, तो अल्फा बीटा के बीच में डबल बॉन्ड बन जाएगा। तो C H two double bond C H, फिर C H double bond C H two. नामकरण कर लो वन टू थ्री फोर, तो डबल बॉन्ड वन पे आ रहा है, फिर three, one comma three butadiene. समझ में आई बात? तो ये ध्यान रखना, ये एग्जाम्पल ऐसे लिखा हुआ मिलेगा तुम्हें पेपर में मिलेगा तो C H two O H, फिर सी एच टू, फिर सी एच टू, फिर सी एच टू, फिर ओ एच, ठीक है। तो पहचान लेना और उसको डिहाइड्रेशन कर देना। ऐसे ही अल्कोहलिक के ओ एच या एन ए ओ एच से कर सकते हैं, जिसको हम बोलेंगे डीहाइड्रोहेलोजिनेशन। तो मैं इसी में चेंज कर देता हूँ, ठीक है, इसी में चेंज कर देते हैं। यहाँ पे O H हटा के क्या लगाना है तुम्हें, बस Cl लगाना है। और डीहाइड्रोहेलोजिनेशन किससे होता था, अल्कोहलिक N A O H या फिर के ओ एच। मैं हमेशा कहता हूँ अल्कोहलिक से एल्कीन से याद रखो। तो ये Cl हटेगा, यहाँ से H हटेगा, यहाँ से Cl हटेगा, यहाँ H, again वही प्रोडक्ट बन जाएगा, सेम चीज़ है। तो ये होती है इसकी मेथड ऑफ प्रिपरेशन। तो अब बात करते हैं केमिकल प्रॉपर्टीज की। केमिकल प्रॉपर्टीज alkynes में है थोड़ी बहुत रिएक्शन इंपॉर्टेंट। केमिकल प्रॉपर्टीज में पहली रिएक्शन है पॉलीमराइजेशन। पॉलीमराइजेशन, ठीक है। तो पॉलीमराइजेशन में हमारे पास है C H two double bond C H single bond C H double bond C H two, one comma three butadiene, इसका पॉलीमराइजेशन करते हैं। क्या होता है, डबल बॉन्ड यहाँ आएगा, ये डबल बॉन्ड यहाँ टूटेगा, एक चार्ज यहाँ आने वाला है, एक चार्ज यहाँ, ऐसे बहुत सारे मॉलिक्यूल आएंगे तो वो यहाँ से जुड़ेंगे और यहाँ से जुड़ेंगे। तो आप कहोगे सर यहाँ से भी जुड़ता रहेगा कोई ना कोई आके, सी एच टू, फिर यहाँ क्या बचा सिंगल बॉन्ड, फिर सी एच, सी एच के बीच में क्या आएगा एक डबल बॉन्ड, फिर सी एच और फिर ये सी एच टू, ऐसे ये जुड़ता रहेगा, ठीक है। तो इसको पॉलीब्यूटाडाइन कहा जाएगा, तो इसे कहा जाता है पॉलीमराइजेशन। ऐसे ही एक डाइल्स एल्डर रिएक्शन लगा सकते हैं हम इसमें, Diels Alder reaction, D A R लिख देता हूं मैं, ठीक है। अभी बनाई थी थोड़ी देर पहले, बस यहाँ पे ट्रिपल बॉन्ड लेना है ये, ठीक है, C H triple bond C H, same procedure है, ये यहाँ आएगा, ये यहाँ आएगा, ये ऊपर चला जाएगा, तो यहाँ पे एक डबल बॉन्ड बचे बनेगा और एक डबल बॉन्ड यहाँ भी बच जाएगा, क्योंकि ट्रिपल बॉन्ड था ना, तो एक प्रिपरेशन एक रिएक्शन ये हो गई इसकी। तो बस केमिकल प्रॉपर्टीज में फिलहाल इतना ही है इसके, और मेथड ऑफ प्रिपरेशन में भी दो ही है। अब आते हैं हम alkynes की तरफ। तो alkynes की बात करते हैं तो alkynes का general formula C H triple bond C H तो सब लोग जानते हैं, तो इसी से बना लो। तो दो कार्बन है तो दो ही हाइड्रोजन है, तो क्या फॉर्मूला चल रहा होगा फिर, इसका मतलब चल रहा होगा सर सी एन, दो कार्बन है दो हाइड्रोजन है, हाँ, तो C N H two N minus two, ठीक है। तो सी टू रखा आपने, टू टू जा फोर हुए, फोर माइनस टू, यानी कि सी एन एच एन भी बोल सकते हैं। हाँ, यहाँ पे से अगर हम बनाते तो ये भी बना सकते हैं। तो एल्काइन आप पहचान लोगे, ठीक है। तो इसका कॉमन नेम भी लिख लो, इसको कहते हैं एसिटाइलीन गैस, एसिटाइलीन गैस कहा जाता है, ठीक है। तो मेथड ऑफ प्रिपरेशन की बात करते हैं सबसे पहले, मेथड ऑफ प्रिपरेशन। तो पहली प्रिपरेशन है इसकी from calcium carbide, from calcium कार्बाइड क्या होता है? Calcium carbide C A C two, basically carbide होता है C two two negative ion. Structure दिखाऊं तो कुछ ऐसा, इसको बोलते हैं कार्बाइड आयन। तो कैल्शियम कार्बाइड की रिएक्शन कराई जाएगी, C A C L two लिख दिया मैंने, ठीक है। कैल्शियम कार्बोनेट की रिएक्शन वाटर से कराते हैं, हाँ। तो इसकी रिएक्शन कराओ two molecule of H two O यानी कि टू एच ओ एच, तो होगा क्या, सी ए ले जाएगा दो ओ एच, तो ये बन जाएगा सी ए ओ एच का होल ट्वाइस, सी टू को मिल जाएंगे दो एच टू, तो ये मिल जाएगा सी टू एच टू, ये तो ये बन जाएगा C H triple bond C H. Clear. दूसरा देखते हैं, दूसरा है डीहाइड्रो डिहाइड्रेशन, डिहाइड्रेशन कहेंगे dehydro halogenation, dehydro halogenation of vicinal halides, vicinal dihalides basically. क्या होते हैं विसिनल? जब सेम हेलोजन ग्रुप लगे हों वन और टू कार्बन पे, एडजेसेंट कार्बन पे, तो उन्हें बोलते हैं विसिनल डाई हेलाइड्स, ठीक है। तो इसमें क्या करना है, इसमें रिएक्शन कराओ अल्कोहलिक के ओ एच या एन ओ एच से, अभी कराई थी ना, अल्कोहलिक से alkyenes बनते हैं, तो यहाँ से Cl हटेगा तो यहाँ से H, फिर यहाँ से Cl हटेगा यहाँ से H, तो दो बार बॉन्ड बन जाएंगे। एक एक करके दिखाऊं, चलो। एक बार Cl यहाँ से हटा और नीचे से H, तो क्या बनेगा C H two double bond C H और Cl, फिर दोबारा रिएक्शन होगी, अब नीचे से Cl जाएगा और ऊपर से H, तो C H triple bond C H। तो ये तरीका है alkynes बनाने का, राइट। तो समझ में आ गई होगी बात। फिर आता है एक from chloroform, from chloroform, third है फ्रॉम क्लोरोफॉर्म, इसमें स्टार लगा लेना फ्रॉम क्लोरोफॉर्म वाले में। तो C H C L three, C H C L three, तुम्हें समझाने के लिए ऐसे लिख रहा हूं मैं। इसकी रिएक्शन कराओ सिक्स ए जी से, तो होगा क्या, छः ए जी लिए हैं आपने, यहाँ पे कितने मॉलिक्यूल लो, दो, तो तीन सी एल एक के पास है, दो के पास कितने हो जाएंगे छः, तो six A G C L बाहर हो जाएंगे, बचेगा क्या सी एच और दूसरा भी सी एच, तो क्या बनेगा C H triple bond C H, यानी कि सी टू एच फोर, ठीक है ना। A G C L P P T बन जाएगा यहाँ पर और ये रिएक्शन हो जाएगी। फिर बात करते हैं एसिडिटी ऑफ alkyenes, ये इंपॉर्टेंट है। Acidity of alkenes, Acidity of alkenes, alkynes हमारे एसिडिक नेचर की होती है। C H triple bond C H, फिर C H three C triple bond C H, उससे भी ख़राब है C H three C triple bond C C H three. जहाँ पे सी ट्रिपल बॉन्ड सी है ना, दोनों ट्रिपल बॉन्ड वाले जो कार्बन है उन दोनों के पास H है, ट्रिपल बॉन्ड वाले कार्बन के पास एक H है, यहाँ तो नहीं है ना, यहाँ तो सी एच थ्री है, यहाँ पे ट्रिपल बॉन्ड वाले कार्बनों के पास कोई H नहीं है। तो जिनके पास H होते हैं उनको बोलते हैं टर्मिनल एल्काइंस, ठीक है, क्या बोलते हैं, टर्मिनल एल्काइंस। अब अगर यहाँ से H चला जाता है तो ये बनेगा नेगेटिव, और यहाँ पे H आएगा तो यहाँ भी नेगेटिव, वहां तो H जाएगा ही नहीं, ठीक है। तो इन दोनों में कंपैरिजन करते हैं, तो आपने देखना है कि कौन ज्यादा स्टेबल है, जो ज्यादा स्टेबल होगा वो जल्दी H देगा। अब यहाँ पे कार्बन कैसा हाइब्रिडाइज होता है याद रख लेना, एस पी हाइब्रिडाइज होता है, यहाँ पर भी क्या है एस पी हाइब्रिड, इसलिए नेगेटिव चार्ज स्टेबल होता है क्योंकि एस पी हाइब्रिडाइजेशन में एस करेक्टर जो है वो फिफ्टी परसेंट है, तो जितना ज्यादा एस करेक्टर होता है उतना ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है, और इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम पे नेगेटिव चार्ज क्या होते हैं, स्टेबल होते हैं। तो यहाँ पर भी एस पी है, यहाँ भी एस पी, तो फर्क किससे आ रहा है, फर्क ये आ रहा है कि यहाँ पर एक डोनर ग्रुप लगा है, कार्बन पहले से ही तुम्हारा रिच है तो तुम्हें उसे इलेक्ट्रॉन देने की जरूरत नहीं है, अगर तुम दोगे तो वो अनस्टेबल होगा। तुम्हारे पास पहले से ही बहुत पैसे हैं, तुम्हारी पॉकेट मनी और डबल कर दिया है तो तुम अनस्टेबल हो जाओगे, तुम नहीं चाहोगे ऐसा, तुम तो चाहोगे वैसे ऐसा, घर वाले नहीं चाहेंगे। तो ये अनस्टेबल है, ये स्टेबल है, ठीक है। तो सबसे ज्यादा ये स्टेबल एसिडिक होता है, तो याद रखना एसिटाइलिन गैस is acidic, क्यों? Because S P hybridization, because of S P hybridization, कि वहां पे जो नेगेटिव चार्ज है वो एस पी हाइब्रिडाइजेशन की वजह से क्या होता है, स्टेबल होता है। चलिए बात करते हैं केमिकल प्रॉपर्टी, बस दो रिएक्शन उसी की है। चलिए तो बात करते हैं केमिकल प्रॉपर्टीज की, फिर हमारा एक और चैप्टर खत्म हो जाएगा। अगर किसी के ध्यान में सवाल आ रहा होगा सर कि आपने यूनिट टू में जो है question series नहीं चलाई है अभी, और यूनिट वन के तो कंप्लीट कर ही लिए हैं, आप लोगों को पता ही होगा। यूनिट टू के मैं सोच रहा हूँ कुछ लेक्चर्स हो जाएं तो थोड़ा सा हम उसके बाद इनके क्वेश्चंस कराते हैं। पेपर्स बने हुए हैं ऑलरेडी इनके, ऐसा कुछ है नहीं कि बनाने हैं ज़्यादा, तो बने हैं, कुछ बचे हैं, कुछ बने हैं, तो कराएंगे क्वेश्चंस, थोड़े से लेक्चर्स करा देते हैं। उसके बाद पैरेलल में फिजिकल केमिस्ट्री भी स्टार्ट करेंगे, तो फिर यहाँ के कुछ क्वेश्चंस हम लोग देख लेंगे। वैसे तो ऑर्गेनिक में रिएक्शंस वगैरह से आइडिया आ जाता है, उन्हीं से क्वेश्चंस बनते हैं, तो ऐसी कुछ ज़्यादा दिक्कत आती नहीं है। फिर भी हम ट्राई तो करेंगे, बनाएंगे क्वेश्चंस तो। चलिए तो पहला है इसमें, पहला आता है आपका हाइड्रोजीनेशन। पहला है हाइड्रोजीनेशन। कितनी बार पढ़ दिया तुमने हाइड्रोजीनेशन, देखो तो एक दो बार तुम इसको पढ़ लोगे चैप्टर को तो तुम्हें लगेगा सब लिंक्ड है आपस में, ऑर्गेनिक में होता भी यही। हाइड्रोजीनेशन, तुम्हारे पास ट्रिपल बॉन्ड है, इसमें एच टू का एडिशन कराओ। अगर एक एच टू लगाओगे तो एक बॉन्ड टूटेगा, दो एच टू लगाओ, दो दो बॉन्ड तोड़ दो एक ही बार में, तो क्या बन जाएगा ये C H three single bond C H three. अब किसी भी एल्काइन पे लगाओगे, इसे क्या करना है तुम्हें, एडिशन ऑफ हेलोजन है ऐसी, एडिशन ऑफ हेलोजन एक इंपॉर्टेंट रिएक्शन आएगी इसमें भी, एडिशन ऑफ हेलोजन्स, वही मार्कोनिकॉफ रूल के अकॉर्डिंग ऐड करोगे, ठीक है। चलो एक अनसिमेट्रिकल एल्कीन ले लेते हैं, इसमें ऐड कर देते हैं हम एच सी एल या फिर एच बी आर। बॉन्ड तोड़ो, दो बॉन्ड तोड़ने हैं तो दो बार, ठीक है। तो बी आर वहां जाएगा जहां हाइड्रोजन कम है, तो दोनों बी आर एक ही बार में लगा दोगे वहां, ये इंपॉर्टेंट है, हाँ। और दो एच यहाँ लग जाएंगे। वही मार्कोनिकॉफ रूल लगाए, most electronegative part attacks on that carbon which have least number of hydrogen. तीसरा आता है हमारे पास एडिशन ऑफ एच टू O, ठीक है, ये वाली रिएक्शन इंपॉर्टेंट है, addition of H two O, तो वाटर का एडिशन कराना है। अगेन मैं यहाँ पे अनसिमेट्रिकल ले रहा हूँ क्योंकि सिमेट्रिकल में तो कहीं भी ऐड करो कुछ कॉन्सेप्ट बन नहीं पाएगा अलग। एच टू ओ का एडिशन करो, वाटर का एडिशन भी किसके रूल के अकॉर्डिंग होता है, मार्कोनिकॉफ। प्रेजेंस यहाँ पे बड़ी इंपॉर्टेंट है, एजी पॉजिटिव और H positive और एच जी टू पॉजिटिव, या लिखा होगा H two S O four और H G S O four, तो समझ जाना तुम, ठीक है। तो वाटर का एडिशन करना है, तो बेसिकली वाटर का एडिशन कैसे होता है कि आप बॉन्ड तोड़ते हो, OH और H लगाते हो, तो यहाँ OH लगेगा और यहाँ H, तो क्या बनेगा C H three C O H और ये सी एच टू। अब ये अनस्टेबल होता है, इसको बोलते हैं इनॉल फॉर्म, इन और ऑल, तो ये रीअरेंज करते हैं अपने आप को, ठीक है। टॉटोमेरिज्म में सुनी होगी ना इनॉल फॉर्म, तो ये अपने आप को रीअरेंज करेगा, ये H जो है यहाँ पे बॉन्ड तोड़ेगा और ये यहाँ चले जाएगा, तो इस H को ये गेन कर लेता है, तो इसको बोलते हैं टॉटोमराइजेशन, पढ़ाई थी ना आइसोमेरिज्म, तो ये बन जाएगा ऐसे। आई बात समझ में? तो मैं इसलिए बोलता हूँ कि यहाँ पे ट्रिक बना लो, क्या एच टू को एच ओ एच करके ब्रेक मत करो, इसको देखो एच टू और O, H two और O में ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव कौन है, O, तो O वहां लगा दो जहां हाइड्रोजन कम है, तो बन जाएगा सीधे सीधे ये। क्लियर हुआ? तो बस ये रिएक्शंस थी इसमें, और तो कोई है नहीं। तो ये आपका लेक्चर कंप्लीट हो गया है, I hope सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के बाद, मतलब इस लेक्चर के बाद नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक पढ़ते रहिए और लाइक करना, कमेंट करना और शेयर करना मत भूलें।